नमस्ते मैं प्रतिवा सेथिए आपकी टेरिट का रीडर एंड कॉंसलर एस्टो पॉइंट फश्रमया न्यू डाली से आज हम बात करेंगे में कि इनका आने वाला टाइम कैसा है इनकी प्रफॉर्मेंस कैसी रही तो आईए सुमित आपका हमारे स्टूडियो बस्वागत आप दोस्तों जैम आज आज दिया चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हमाज की अपनी वीडियो अमकी स्टालिन की कुंली है यह इनके प्लानेट प्लानेट्स है कहां पर प्लेस रहें जो लोग पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं तो एक उन ली एक लाइव एक्शाम्पल है सक्से ले सकते हैं जो बच्चे सीख रहे हैं उनको इससे मेली और जो लोग हमारे चानल से नए जुड़े हैं विडियो को लाइक किज़े सब्से़ाइब किजिये विडियो कi concerned करके बताइए आपको हमारी विडियो कैसी लगते है हमारी वीडियोस अपने वाट्सप ग्रूप में जरूर शेयर केजिए और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइम ना किया जल्दी से कर दीजे बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजे ताकि जैसे वीडियोस अपलोड़ों आपको नोटिफिकेशन आ जाए तो स्टार्ट करत सब्सक्राइब करते हैं जरूर सनातन के बारे में काफी कुछ खा दो तो उसकी वज़ा से काफी जारी समय कॉंट्रावर्सी है बिल्कुल होट चल रहा है वह दोस्तों डिवेट सब्सक्राइब काफी सारी तो इसी वज़से मैंने दोस्तों उदेली जो है स्टालें उनकी वज pra緣 है तुरस से काफी सर पड़ेगा उसना उन पर क्या पढ़ने वाले दोस्तों और क्या इंडिया जो अलाइस है ऑज एंडिया यज फैन पर अ नबर लगन होगा नालम में दे लेकता है तो में पुणज से अर्ड हेडिक जो लोग जो लोक सी अर्ड Сिफनीन आपटी आपटानों पी जो चलिए यह पॉइंट में साघे पड़ देती हूं लगन है इनका व्रिशक स्कॉर्पियो यह 1st House लगन चार्ट है तो लगन इनका व्रिष्चिक है Scorpio मंगल को डिनोड करता है उसको को एंसे राजियोगई इतने स्ट्रॉंग है अगर आप भी पॉलिटिक्स में आना चाहे तो आपको HELP करेंगे और चंद्रलगन है इनका CEO link ये चंद्रमा लिखाव है चंद्रलगन moon sign है इनका Leo Singh जो कि सूरे को denote करता है हमारी जो prediction है लगना से होती है हम moon sign से नहीं करते है लेकिन Vedic astrology में moon sign follow होता है चंद्राशी sun sign को हम सूरे राशी को follow नहीं करते है सूरे लगन इनका कॉम है Aquarius ये सूरे लिखाव है सूरे लगन sun sign इनका Aquarius कॉम है जो कि शनी को denote करता है शनी exalted but retro शनी जो है exalted है seven number में Libra में तुला में शनी exalted होता है उचका होता है लेकिन retro gate भी साथ में ये सुमित आपको बताएंगे कि इनके लिए कैसा है Mercury niche in fifth house बुद्ध जो है नीच का है 12 number Pisces में बुद्ध नीच का हो जाता है Sun 10th and Moon 9th aspecting each other Sun 9 Sun 10th 9th सूरे 10th का लौड है और चंद्रमा 9 का लौड है और interchange between 5th and 6th इन्टरचेंज ये बुद्ध है नहीं ये मंगल है और मंगल की राशी एक नंबर मेश यहां पे है गुरू और गुरू यहां पे है और गुरू की राशी Pisces में 5th में तो इन दोनों का इंटरचेंज का सही होता है ये भी आप बताईएगा दोस्तो आप तो जानते हैं कि यह बहुत करून रिजी फैमिली को दोस्तों बिलॉंग करती है यह स्टालिन निंगे दोस्तों पीजा की लगशी लेखे चलते हैं कि किस तरह की लगशी की वजह से आपको एक इतना बड़ा नाम शौरत सब दोस्तों मिल जाता है दोस्तों आपने उधे नहीं कुंडली में देखा उसके कुंडली में हम लोगों ने देखा उसका जो बाला साब ठाक रहे के बैटे हुंस अब ठाक रहे हैं क्या क्या होता कूंसा हूस दोस्तों में नहीं दोस्तों लिखता हूँ पार्ट करेंगा दोस्तों यह होगा हमारा गेंज का लौट यह बेसिकलिए हम दोस्तों में में पॉइंच बागी देखे आप स्क्रीन पर दोस्तों आपके बारा के बारा हुद नदर आरे कि कॉन साहूस के स्टेज को डिनोट करता हूँ है यह फ़र्स वालय भीे दोस्तों अ हुआ है ले फिको गुञान के बहुत जास्तों पोहने जाता हैॹ दोस्तों आए को घान शरणी नदर को प्रणा बीद्या नहीं की वोत बहुत जादा था लिए तो सबसेड़ बाग आपने को देख रहा century का लौट्राunk बजया कि आपक काम ही करेगा तो उसमें जो इसकी जो स्टेंसें उसके जो इसक वीग हो जाती है और शनी दोर्ट का लोड है तो हेल्थ के लिए काफी नेगेटिव वज़ा था शानी का रेट्रोगेशन हेल्थ के लिए और सबसे बड़ी बात है दोस्तों में लेवर को रीकम को दोस्तों के लिए कोईने नत्याली नेगेशन होगा नियुक्त होगा इस यहां इस जो यहां पर नेगेटिव ली प्लेशन होगा विडिस वर्फार, नियुक्स महींड नियुक्त है पूर्ठ दोर्ट बीक है और मेर्कुरी कितने इन पर गेंट का भी लॉड़ है और दोस्तों आपका कही न कहीं आपके एड का भी लॉड़ है तो सुपर प्रेक्टिकली भूद भी है नीच भी है शारी नीच का ही होके छलता है पूरे नगाशी हो यानि कि जब चंदर्मा अपनी फुल स्टेंट होता है इंटर्चेंज ऑफ साइं मतला इंटर्चेंज ऑफ आस्पेट चंदर्मा सूर को देख रहा है बहुत बड़ा काम है जोस्ता चंदर्मा नाइंथ पापा का लॉट और सूरे टेंथ सत्ता का लॉट स्टा मिलगी और कई निव ब्रॉट पापा के नाइंथ और टेंथ आपस में कंबाइन करेंगे इंट्रास्पेक्ट के चॉड्य को लेवले उस तर बहुत बहुत ब्लेसिंग होता है जिए चेंथ आप भागय भी आजाता है तो बहुत प्लाट मोतेंदी नोग बात करेंदे यहां पे और दोस्तो आप नोटिस करेंगे होता इस ने डीटीवीटी ही दूश्मन आपे हावी हो जाते हैं उस आप में शानी का भी एस प्रेट कौन से तो और ज्यादा नेगेटीविटी आए तो बेसिकल्ट यह वहां जो स्टेंगेटेंगेए विखुज़ धिए और अच सब्सक्राइब करने के लिए काफी जादा बैटा रहे हैं तो यह कुछ लेकर जोखा था इस कुंडली के अंदर बहुत सा चीज़ आथी थी बट बस एक नच्छल में बात बदा दू जिस कुंडली अभी नाइंस और टेंस आपस में कंबाइन करेंगे दोस्तों वह कुंडली क्यों नो उसका जो जो यह कॉंडिशन दोस्तों नेगटिविटी को पुल्डवन करके राजयोग के ऊपर राजयोग देखे चलिए चलिए फ्रेंड्स यह सारे पॉइंट्स मैंने पड़ दिये सुमित ने आपको कुंडली भी एक्स्प्लें कर दिये जो मारे आज के कोशन नहीं हम जल्दी लेंगे तो वीडियो के अंतक बने रहीएगा कि इनकी करण जो दशा है वो कैसी रहेगी जो अभी चल रही है और लोक सबह में इनकी जो जो जोज़़चोबिस में चुनाव हैं इनकी प्रफॉर्मेंस कैसी रहेगी तो जल्दी आपके कोशन लेंगे वीडियो के लिए यरली रिपोर्ट के लिए कि आने मेल आपका टाइम कैसा है यह तो है पॉलिटीशन की कुंडली अगर आप चाहें तो हम आपकी कुंडली भी ऐसे बना के आपको वाट्सप या मेल कर सकते हैं अगर आप अलाओ करोगे तो ही हम यूट्यूब पे नहीं तो हुआ आपका नाम चेंज करके भी डाल सकते हैं और इसके हमारे चार्जिस हैं हमहर किसी की कुंडली एसे नहीं ढलते तो अगर आप चाहें हमें कॉंट타क़् कर सकते हैं नूम्बर आपकी स्क्रीन पर है चलि यह वीडियो के अंतक बने रही है जानने के लिए आज का कोशन की 2024 लोग सबा में इनकी परफॉर्मेंस कैसी रहेगी तो मैं सीधा यह दशा ले लू इनकी पहली दशा आपने लिखी हुए शनी की पहले मैं इनकी डेट ऑफ बर्थ बता दू फॉर्स्ट मार्श नाइट जून 2009 को स्टार्ट हुई और 21 जून 2018 तक चलेगी 25 साल के दशा इनकी पड़ी हुई है उन्ने साल की महा दशा बहुत बढ़ी दशा होती है शनी की 12th house की दशा है शनी यहां पे एक्जॉल्टिड है उचका बर रेट्रोगेट भी है तो यह दशा इनके लिए कैसी रही सु दूस्टो जब बात करेंगे और लोग बात करेंगे यह काइंड और बीडियो अकर दशा होती है बस सबकु दूस्तों डपेंड करता आपके उस समय की गोचर क्या चल रहे है चाड़े साथ ही का देखना ड़िया चल रही है जापनी देखना चल रही है उस समय कौन से इनकी दर्षा को हम छोटा कर लेते हैं ये तब जब बने था किए बिलकुल शनी और तो यह तो आपने बताई है राजयों गया है तो शनी और चंद्रमा की दशान की में 2020 में स्टाटी वे दिसमबर 21 तक चली डेट साल की दशा तो यह दशान के लिए कैसी रही इसी बीच यह आपने क्या लिखा कि अपने दोस्तों पीक पर से बिलकुल उसे में जो हालात की सब जानते हैं उसके तो बहुत दूर की बात है आप अपने सीट भी हाथ सके हो तो उसका रिजल्ट बनाप वह दो है कि हम अंतरजाशा को देखेंगे यहां पर मून को देखिया आप शर्णी दोस्तों यह रहा शर्णी से मून दोस्तों 11 था में लेकिए यह फॉर फाइट सिख सेवन एट नाइन जो मने को दोस्तों इन बताए कि मून यहां पर नाइंज का लॉट है भागय का लॉट सब से मजबूत के दिन में बहुत ज्यादा स्परंग दोस्तों सूर्य क लेकिन दोस्तों गुरु का असपेक्ट भागए जादा रहा है तो इतना जादा स्प्रांग् मोन दोस्तों अपने ऑच्छा काम कर नहीं था है केंद्र, डिकोन के जब भी जुत का कार जाएगी। कुछ यह प्लाइब गातो है, यह पर कहुंत अएफड़क्स पिश हूंगै। जनता गावी आशिरवाद दोगों तो इस पुझादस है यह श्यानी वामून के जब दशाही दोस्तों इनको सत्ता मिल गई यह मुख्यमंत्र बनने है चलिए अब हम आते हैं इनकी करण दशा ले रहे हैं चलिए फ्रेंड्स हमने आपका कोशन ले लिया है कि 2024 लोग समय में प्रफॉर्मिन्स कैसी रहेगी तो वीडियो के अंतक बने रहेगा और जिन लोगों अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया जल्दी से कर दीजे बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीज़े ताकि जैसे वीडियो अप्लोड़ों और आपको नोटिफिकेशन आ जाए और जिन्गी में होना है सफल तो जुड़िया एस्ट्रोपॉइंट सुमिच सेटी से मुश्किलों को दूर करना अपनी लाइफ से तो भी जुड़िया एस्ट्रोपॉइंट सुमिच सेटी से नंबर आपके स्क्रीन पर है अब दोन दशा एक पर देना बिलकुर यह इनकी राहू की दशा फेब 23 में स्टार्ट हुई इसी यह स्टार्ट हुई है और December 25 तक चलेगी मतलब दो साल और दस महिने की दशा इनकी करण दशा यह कैसी रहेगी इनके लिए शनी वही 12 में है और राहू इनका थर्ड हाउस में है 12 हैं थर्ड की दशा बैसे दोनों ही negative हाउस है पर 12 वही खर्चों के लिए negative और third self के लिए है यह आप बताएंगे इनके लिए कैसी रहेगी और फिर इस दशा का हम और चोटा कर लेते हैं शनी राहू शनी यह लोग सबागी दशा है जिस भी चुनाव होंगे 2024 में तो यह दशा कैसी रहेगी हम जल्दी बताएंगे यह द इनके प्रफॉर्मेंस अच्छी रहेगी दोस्ता आपको मैं समझादों कि शानी में रहूं अंतर दशा के लिए बताएंगे कि शानी रहू दोस्तों के अच्छा करते ही नहीं है वह जादे नेगेटिव हो जाती है अगर आपके रहू यह चानी नेगेटिवली प्रेस्टो ऑब देखे दोच दोस्तों अज के ट Max चाल रहें की कि आज कि इति के रहे है दोस्तों दूराइज ना नि शरी गतर हैं दोस्तों गुरू दोस्तों नहीं हमारा 30 अक्तूबर तक और दोस्तो शानी का रेट्रोग्रेड है फॉर्थ में नमबर तक यादि कि दूस्तो यह टाइम द आप देखके चलिए इसमें चीज़ वह दोस्तो एक ही मैं आपको अपको आता हूं सूरे मीची को आता हूं से सट्रह अक्तूबर से लेकरब शांची की अगहार कि इसके उसमें भी रैण्य चार आपको आंहें लुक्त आ दूस्तों अब सरे बात करें। थ़र्ड होस के अंदर है। और आज कि बात करें। दूस्तों गुरु चंडाल योट कि रहू है। और गुरू दोस्तो वक्री भी है रेट्रो ग्रेट भी है और इंसीडेंटली यहां पर जुपिटर जो है दोस्तो वो 6,000 ना के उलड़ी हो चुक है शनी के एस्पेक में आपको सुनके हरानी होगी कि फिफ्टा उस दिनोड करता है गुरू दिनोड करता है फिफ्टा बेटे बेटे के साथ दोस्तो इशू आने से हमें लाजमी थे तो दोस्तो अपने क्लाइट्स हमेशा बोलतों कि ऐसी जब दाशा आती है बेटे को अपने से दूर करें बेटा बाहर जाए तो बेटे पे नेगेटिविटी बहुत जाद आ रही है तो खरी बेटे की हेल्स पीड़ आती है बच्छो आप से दूर चल जाते है कुछ नेगेटिविटी आई ही जाती है यहाँ दोस्तो आपने देखा किसा लीगल इशू बेटे के अपर आती है इतना नेगेटिव गुरू शानी का भी एसपेक्ट दोस्तो गुरू चंडाल जग भी गुरू वाकरी भी चल रह इस टाइम पर दोस्तो इतनी नेगेटिविटी आना लाजमी थी अब जो चल रहे है दोस्तो इसका असर क्या पड़ेगा दोस्तो मैं भी आपको बताता हूं यह लिए दर्शा के बाद हमें दोस्तो लोग सब आता हूं या कि उसको और नेगेटिव करने के लिए दो शानी रहू फिर से शनी बट दोस्तो इस समय क्या होगा इस समय एक अच्छे बात क्यों जाएगी लोग सब्सक्राइब इस नेगेटिविटी तो मैं रहेगी बट इसमें जो दोस्तो वो जो जो इसका पहना पाने जो इसका विशाला पाने इस दर्शा का इसमें थोड़ सी कम या जो भी चीज़े बढ़ेंगी अभी उस चार वंबर तक मुझे लगता कि बेटे वह रहात मिलने वाली है उस यही बात मेरे बताई थे जमार्णी बनाई थी अभी दोस्तो इनकी इन पे इतना सर्शायद पढ़े ही जाना पड़े पस इनका इंडिया ब्लॉग जो बहुत ज ज़्यादे इनका 4 नमंबर तक इसका अजसार यहां पर क्योंकि आपको एबात क्लियर कट कर दू क्योंकि तब बोचर ठीक हो जाएंगे दोस्तों इनकी पकड थोड़ सी बैटर तो होगी आज जो दोस्तों नहीं जीते ही इनके पकड फोड़ी कमदोर होगी इनकी सीटी न पर कि स्क्साइब थोड़ी पकड इनकी मजबूत हो जाएगी तो सीटे इनकी कम तो होंगी लिएकि नुबर वन पार्टी दोस्तों यही बनने वाली यह लोग सवाच वाज़ाइब के अदर अभी इस पर अच्छी खासी बिल जाएंगे तो वहां पर बीजए पी आंडे की वह भी बहुत दूर है महाफिम को भी बहुत ज्यादा लाब होने वाले हैं अला कि उनकी इंट्रल जहाँ हो जाएगी इनकी सीटे दोस्तों कहा हो जाएगी 2019 में पिछनी 2019 तो बहुत ज्यादा खतरना ताहीं शनी पर रेट्रो ग्रेड है दोस्तों गुरू बी रेट्रो ग नेगेटिविटी बढ़ेगी दोस्तों ना खुद इनके लिए बलके बेटे हो जाने जीक लिए हाला कि उनकी खुद के दश्या दोस्तों ठीक ठाक है उद्या ने जीकी तो वह थोड़ा सर्वाइब कर लेंगे जासे कोई लीगल के दोस्तों पर इंप्रिजन्मेंट ऐसे लेकिन दोस्तों प्रेशा डेवाइड आपर बढ़ने वाले मतलब 4 नमबर तक इनका टाइम नेगेटिव यह फेस्क बहुत तो उसके बाद ठीक है उसके बाद से बैटर हां लोग सब हो जाएगा अलेकि जशा नेगेटिव होगी प्रतंत्रा देशा नेगेटिव होगी ब नमबर मन पाड़ी उसके रहने वाले तमिल नाडु में दोस्तों इंडिया ब्लॉग को काफी बैरिफिट में मतलब इनकी प्रफॉर्मेंस लोग सभा चुनाव में अच्छी रहेगी अबब एवरेज चलिए फ्रेंड समयत के वर्ट्स माक कर लिजे इनकी प्रफॉर्मेंस अच्छी रहेगी अबब एवरेज रहेगी बहुत ज्यादा दिमार के साथ काम करना है इनको स्मार्ट ली काम करना पड़ेगा तो यह वली जश्या खास का चार नमंबर तक का जो टाइम हो रहा है दोस्तों सत्रा अक्टूबर सत्रा नमंबर तक नीच को होगा इनकी बहु कोशन रहेगे हों तो कमेंट यह मैसेज करके पूछ सकता है और नेक्स कुणली आप किस पॉलिटिशन पर देखना चाहते हैं यह ग्रिकिडर पर आप हमें प्लीज कमेंट करके बताईए हम वेट कर रहे है और कल की कुणली हमारी मोदी जी पर है कल की दोस्तों मोदी जी प उनली पर बाइं टेक क्या हाव गोड़ जय माता दी फ्रेंट्स टेक कर स्लेबलस जय हिंड जय भारत